आपका स्वागत है द रणवीर शो क्लिप्स में। बस देखते रहो और सीखते रहो। एनीथिंग एल्स जो आप दिखाना चाहते हो?
हाँ, ये जो बीच में फोटोग्राफ है ना, जो पत्थर हैं और वो,
हम्म।
ये नामीबिया में मैं साइकिल कर रहा था और कुछ अगेन शाम होने वाली थी और मेरे को कोई जगह मिल नहीं रही थी टेंट करने के लिए। दूर से मुझे ना वहाँ मोनोलिथ्स हैं, बहुत बड़े बड़े रॉक्स हैं वहाँ पे, तो मैं वहाँ उसकी तरफ मुड़ा और अगेन नामीबिया का सन्नाटा इज़ लेजेंडरी, वहाँ कुछ नहीं होता वहाँ पे। दिन में अभी तो टूरिस्ट सीजन था तो बहुत सारी गाड़ियाँ चल रही थी, मतलब हालांकि कच्चा रास्ता था बिल्कुल। और फिर मैं वहाँ पे आया, कई सारी छोटी गुफाएँ थी वहाँ पे पत्थर के बीच में, तो मतलब इतना सन्नाटा था ना वहाँ पे। मैं शाम को पूरा अकेला था, दोपहर के बाद से कोई नहीं था। करना आगे के फ़ोटो, मतलब ये जैसे केवमैन रहते होंगे ना पुराने टाइम में कि आप बैठे हो और दूर तक आपकी जहाँ तक नज़र जा रही है आपको होराइजन नज़र आ रहा है और कोई नहीं है, आप बिल्कुल अकेले हो।
हम्म।
और मतलब मैं स्टोव हर रात को जलाता हूँ, पर मेरे को मेरे को अपने स्टोव से इतना फैसिनेशन है कि मतलब जब वो आग जलती है और आप खाना बना रहे हो अकेले बैठ के, और खूब साए साए हवा चलती है यहाँ पे शाम को।
क्या बनाते थे?
रोज़ दाल चावल यार, कुछ नहीं आता। और जबकि मैं दाल चावल खाता नहीं हूँ बिल्कुल, मैं रोटी सब्जी खाने वाला बंदा हूँ, पर छः महीने और उसमें कुछ नहीं, केवल पानी में उबला हुआ। हाँ चलो और आगे चलो। तो ये थी जगह और है आगे, मतलब बिल्कुल ही आइसोलेशन था जैसा आप इमेजिन करते हो। मतलब मेरी बड़ी इच्छा रहती है कि मैं ऐसी जगहों पे काफ़ी अरसे तक रहूं, पर पानी के कारण आपको चलना पड़ता है क्योंकि पानी है नहीं।
पर इतनी देर के लिए क्यों रहना है ऐसी जगह में?
यार मुझे बड़ा एकांत में मेरे को तो बहुत मज़ा आता है। मैं तो
आप साधु की तरह हो टू अ लार्ज डिग्री।
हाँ बनना चाहते हैं, चल रही यात्रा चल रही है, अभी वो फाइनल स्टेप की दम नहीं आई है, धीरे धीरे Courage इकट्ठा किया जा रहा है।
<laughs> सीरियसली, पर मतलब एक्चुअली ये है आपके दिल में?
हाँ यार, मैं तो बारहवीं में संन्यास उन्यास लेने वाला था, वो तो रामकृष्ण आश्रम के स्वामी जी ने बोला भैया बीए कर लो हमारे यहाँ <laughs> ज़रूरी है।
<laughs> पर संन्यास लेना।
यार इच्छा तो मतलब दो ना, क्या कहते हैं, स्वामी जी ने ना मेरे को एक मेरे से बड़ी अच्छी बात बोली थी कि इस रस्तों पे चलने के लिए ना दो ज़रूरी चीज़ें हैं, एक नियम और दूसरी श्रद्धा। और दोनों मतलब मुश्किल से आते हैं। बोलते हैं मेरे में नियम बहुत ज़्यादा है, श्रद्धा उतनी नहीं है, क्योंकि मैं बहुत लॉजिकल हूँ हर चीज़ को लेके। मैं केवल इमोशनली नहीं जा रहा हूँ उस रास्ते पे, मैं बहुत लॉजिकली जा रहा हूँ कि ज़िंदगी में क्या करना है, है ना। तो मैं बहुत लॉजिक लगा के जा रहा हूँ, श्रद्धा मेरे में नहीं है उतनी। तो वो कहानी है। तो मैं लॉजिकली कन्विंस्ड हूँ कि सत्य को ढूंढना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो वो लॉजिक है।
ये वाइट फैमिली कौन है?
यार नामीबिया में मैं एक एक घर पे रुका था।
अच्छा ओके, मेरे को लगा एक्सप्लोरर्स होंगे।
तो हम्म, ना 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 <laughs> इसी ने मुझे ड्रॉवेयर और बिटल बिल्टोंग के बारे में बताया था।
ए आप भी? <laughs> मैं भी।
तो I stayed with him for couple of nights. तो बड़े अच्छे अच्छे लोग मिले यार मेरे को, बहुत अच्छे अच्छे लोग मिले।
कपड़े कितने कैरी करते थे?
केवल दो जोड़ी, that's all.
दो जोड़ी। धोते कैसे थे?
हफ्ते में एक आध बार कहीं पे पानी मिल गया, किसी जगह रुक गया मैं किसी मोटेल में या कभी, नहीं तो एक हफ्ते तक मैं कुछ भी नहीं चेंज करता, ऐसे ही चलता रहता है। वो अच्छा है, उसमें कपड़े भी स्ट्रांग होते जाते हैं ना, पसीना लग लग के मोटे होते जाते हैं, ठंड कम लगती है।
<laughs> हम्म।
<laughs> इसमें है एक शर्ट का फ़ोटो, दिखाना मेरे शर्ट की क्या हालत हो गई थी। ये मेरे शर्ट की <laughs> ये हालत थी, ये शर्ट पसीना जम गया था और फिर धूप लग लग के फिर जब धोया तो उसका रंग उड़ गया था।
ओ वाह, ये क्या है पर ये? उफ, माचो।
तो ये ऐसा शर्ट था मेरा।
<laughs> बहुत माचो चीज बोली गई है।
<laughs> ये सामने से, ये देखिए, ये सामने से शर्ट है जहाँ पे।
<laughs> धूप में पसीना जम गया, वाह।
हम्म, तो ऐसे कपड़ों की हालत हो जाती थी क्योंकि अरे गजब की।
इसकी खुशबू कैसे थी? <laughs> ग्रेट।
<laughs> नहीं तो ये फालतू की हाइजीन वाइजीन ना हमको ज़्यादा ही ऑब्सेस्ड रहते हैं।
ये कौन सी जगह? बहुत सुंदर जगह है, बीच जो नीचे।
हाँ ये
क्या कौन सी कौन सी कंट्री है
ज़ांज़ीबार।
ये?
इस
मतलब पॉपुलेटेड है, लोग हैं यहाँ
हाँ मैं जहाँ पे गया था वो बिल्कुल खाली था, क्योंकि मैं ऐसे बीचेस पे नहीं जाता जहाँ पे बहुत भीड़ भाड़ हो। इस बार मैंने क्या किया कि क्योंकि अफ्रीका में इतना कुछ देखने के लिए है तो जो इधर उधर चीज़ें रहती थी ना, थोड़ा से डिस्टेंस पे, तो मैं अपनी साइकिल छोड़ के बस पकड़ के वहाँ चले जाता था। एक तो मैं अपना सीधा रास्ता फॉलो कर रहा था, मैं आरुषा से वहाँ जा रहा था तंगानिका लेक, पर ज़ांज़ीबार साउथ में है, तो मैंने फिर आरुषा से बस पकड़ी, ज़ांज़ीबार में घूमा मैं और फिर वापस बस लेके फिर अपनी साइकिलिंग ट्रिप शुरू कर दी। हाँ तो ये वाला जो तस्वीर है ना जो महिला के साथ, तो मैंने इस पर एक अच्छी सी पोस्ट लिखी थी, क्योंकि बहुत ज़्यादा आजकल ये feminism और वुमेन राइट्स और ये सारी बातें वो होती रहती हैं, तो मतलब मेरे को यार जो बराबरी की बातें होती हैं तो एक तो ट्रैवल से सारे परसेप्शन भी चेंज, मतलब बराबरी आप किस उस पर करना चाह रहे हो, क्योंकि ऑलरेडी जो हमारी एस्टेब्लिश फील्ड है, फिजिकल स्ट्रेंथ में आप जेनेटिकली वो हैं तो कोई मतलब नहीं है। तो मैं यहाँ पे ना बीमार पड़ गया था, मेरे को 102 बुखार हो गया था। मैं जिस दिन निकल रहा था उस दिन मैंने सोचा यार आ, मैंने आरुषा से चिप्स खरीदी थी कुछ, और मैं एलर्जिक हूँ ख़राब तेल से, तो मैं खाता नहीं हूँ, पर क्योंकि रास्ते में कुछ राशन था नहीं तो वो घटिया सी चिप्स थी, वो तेल में तली हुई टाइप्स में, तो मैं रखे रहा, बचाते रहा बचाते रहा, मैं कंजर्व कर करके कि कभी इमरजेंसी में खाऊंगा। तो बहुत दिन लगे थे या रास्ता बहुत ज़्यादा टफ था, तो मैं फिर मैं पहुंच गया वहाँ पे। तो जब मैं निकलने वाला था अगले दिन, तो मैंने सोचा यार बियर पीते हैं आज, थोड़ी चिप्स खा लेते हैं साथ में स्नैक्स के तौर पे। तो वो मैंने खाई और वो मैं एलर्जिक था, वो चिप्स बहुत ही घटिया तेल में बनी थी और मेरे को रात को ही बहुत ज़्यादा बुखार हो गया और करीब 102 हो गया मेरे को रात को बुखार।
चिप्स खाने से।
हाँ, क्योंकि वो एलर्जिक, वो पूरा सीधे बुख, मेरा सोर थ्रोट और फिर भयंकर बुखार हो जाता है मेरे को।
इट्स क्रेजी कि आपने सांप खाए हैं।
नेचुरल चीज़ों से फ़र्क नहीं पड़ता मैं मेरे को ये इन सारी बकवास चीज़ों से बहुत फ़र्क पड़ता है। खैर एनीवेज, तो <laughs> ये मैं अलग से एक एक्सपीडिशन पे जाऊंगा जहाँ सब खा कर आऊँगा, सारे जानवरों के साथ तस्वीर खिंचाऊंगा, वो ज़्यादा इंटरेस्टिंग एपिसोड होगा।
<laughs> हाँ, सिर्फ टीआरएस के लिए।
<laughs>
<laughs> हाँ, ये रणवीर पूछेगा।
तो फिर यहाँ पे और इस इस जहाँ पे मैं रुका हुआ था यहाँ पे काफ़ी पूरा स्टाफ लेडीज़ का था, मतलब they took so so much care of me.
<laughs>
मैं कपड़े धोने गया तो इसने मेरे को साइड में कर दिया, बोला तुम रहने दो मैं धो देती हूँ कपड़े, अगर बंदे होते इसकी जगह तो कभी नहीं करते। तो मतलब तब मेरे दिमाग में ख्याल आया था कि ये बराबरी यार, हम मतलब it's like comparing apple and yin yang type है यार, मतलब एक कंपैशन, कोई लड़कों से कोई क्यों ये नहीं बोलते कि यार आप अपने कंपैशन को डेवलप करो, आप डिवोशन को डेवलप करो, अपनी एम्पैथी को डेवलप करो। फिर तब मेरे दिमाग में ख्याल, मतलब लिखा था मैंने कि territories are won by man but civilizations are sustained by women.
उफ,
क्योंकि यार I was so moved by their मतलब वो जेस्चर्स, मतलब पूरे टाइम आके टेक केयर करती थी आपको कि, और लैंग्वेज किसी को नहीं आती, पूरी साइन लैंग्वेज चल रही है, इनको कुछ इंग्लिश बोलनी नहीं आती। मैंने इसको बोला कि चार टमाटर लेकर आना केवल, क्योंकि या चार केले लेकर आना, नहीं हाँ चार टमाटर लेकर आना, तो चार किलो टमाटर लेकर आई क्योंकि उसको समझ में ही नहीं आया। मतलब ऐसी बेवकूफ़ाना, ऐसी इनोसेंट सी चीज़ें चलती रहती थी, पर हमेशा उन्होंने कोशिश करी कि मुझे कोई तकलीफ ना हो, कुछ ना हो। और पॉडकास्ट में भी तुमने कितनों से सुना होगा कि it's their mother who has helped them. बंदों ने तो नहीं किया ना, पिताजी ने तो नहीं किया, दुनिया भर के डैडी इश्यूज चल रहे हैं पूरे नॉर्थ इंडिया में तो भरे पड़े हैं डैडी इश्यूज। तो अगर तुम उन, अगर वो महिलाएं अगर पुरुषों के जैसी हो जाएं, वो अपने सोचें कि हम भी वही मैचोइज्म लाएंगे, अग्रेशन लाएंगे, तो यार हमारी सोसाइटी बिल्कुल टूट जाएगी। तो मेरे को तो हमारी भी मतलब फैमिली की जो एंकर हैं, और हम सब भाई बहनों ने बहुत अच्छा किया। मेरी सिस्टर को, को कॉमनवेल्थ स्कॉलरशिप मिली, उसकी एक सीट होती है इंडिया में एक सब्जेक्ट की, she got that, she is in England. My brother was a fighter pilot, is flying for Qatar Airways now, I am also travelling, my sister, it's all because of our mother यार। तो मतलब वो हमको पैरिटी लानी, सोचना पड़ेगा ना कि सब कुछ अट्रैक्टिव नहीं है मेल के बारे में, और उसको एग्रेशन को उसको करना कोई बहुत अच्छी बात नहीं है। लड़कियों की अपनी क्वालिटीज़ इतनी ज़्यादा हैं कि जिसके कारण हम सब सस्टेन कर रहे हैं।
Okay.
तो मतलब ये काफ़ी ट्रैवल के टाइम तो मेरे बहुत अच्छे एक्सपीरियंसेस रहे। ये देखिए, ये वाला देखो, ये वाली, ये वाला, हाँ, ये दरियाई घोड़े नज़र आ रहे हैं, इसके ऊपर वाली पोस्ट, ये बीच में जो है, ये हम रह रहे थे यहाँ, और बगल में सौ से ज़्यादा वो हैं दरियाई घोड़े, हिप्पोपोटामस।
ओ
इसका शायद वीडियो भी होगा, देखना। ये देख, ये देख, ये देख, हाँ हाँ हाँ, सब बहुत डेंजर।
कहते हैं कि वाह, ये आपने खुद के ड्रोन से लिया है। ये सबसे डेंजरस एनिमल होता है अफ्रीका में।
अगर इसके और पानी के बीच में आ गए तो बहुत डेंजरस है ये। और हम बिल्कुल बैंक पे थे, टेंट मैंने लगा रखा था, और ये लोग यहाँ पे थे यार। और भी है वीडियो।
इनकी वाइब कैसे होती है?
अरे बहुत डेंजरस होता है यार, इनका मुंह देखा कितना बड़ा खुलता है। ये देख, यहाँ मैं वहाँ पे था, बगल में वो जिराफ पानी पी रहा है, और एक और बेबी हिप्पो का भी है इसमें वीडियो, इसके आगे होगा।
सबसे ज्यादा
ये छोटा बेबी हिप्पो निकलेगा, ये तो जिराफ का है। हाँ ये,
सो क्यूट। बेबी हिप्पो भी मार सकता ना पर।
हाँ हाँ हाँ। तो हमने, मैंने मतलब वो किसी की जगह थी, तो मैंने उससे पूछा यार ये इतने ढेर सारे हिप्पो हैं, ये क्या है यहाँ पे, मतलब कैसे?
वाह।
बोला नहीं अभी कुछ, मैंने बोला कुछ हुआ क्या? बोला नहीं पाँच साल पहले इसने एक आदमी को मारा था, अभी ठीक है।
<laughs> पर I think
<laughs> तो वही स्टैटिस्टिक्स वाली बात है, अच्छा पाँच साल में नहीं मरा तो मेरा ही नंबर थोड़ी आएगा मरने के लिए, तो इसलिए टेंट लगा लो। <laughs>
पर आई थिंक ये सिर्फ तब मारते हैं जब आप इनकी टेरिटरी में जाते हो।
हाँ, इनकी टेरिटरी में, या फिर आ, आ, आपको कभी हिप्पो और पानी के बीच में नहीं आना चाहिए, फिर वो बहुत एग्रेसिव हो जाते हैं। जैसे हमेशा पानी में रहते हैं ना, अगर जैसे मैं हिप्पो वहाँ पे है और मैं पानी इधर साइड में आ गया उसके और पानी के बीच में, then it will attack, definitely attack. तो ये
सबसे ज़्यादा डेथ्स वाइल्ड लाइफ की वजह से हिप्पो की वजह से होता है।
ये इनकी है, हिप्पोस की है।
पर क्यों? लॉजिक क्या होगा? यही कि पागल हो जाता है।
हाँ वही टेरिटोरियल ही होगा मेरे ख्याल से, और कुछ नहीं है। और ये भागते बहुत तेज़ हैं, दिखते अनफिट हैं पर फोर्टी के एम किलोमीटर पर आवर की स्पीड टाइप से भागते हैं।
ठीक है, ऐसे तो ये न्यूजीलैंड का फोटोग्राफ है, ब्राडोनिया अगर दिखाना है तो वहाँ पे ब्रेस्ट कैंसर के लिए ये
हम्म।
ये दुनिया भर की ब्रा टंगी हुई है वहाँ पे।
अच्छा,
इसकी बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी लिखी हुई है मैंने।
क्या है कहानी?
यार पहले ना गांव में एक ऐसी फेंस थी, तो कुछ आई लड़कियां, उन्होंने किसी ने ब्रा टांग दी अपनी वहाँ पे, तो वहाँ के बड़े बेचारे कंजर्वेटिव, न्यूजीलैंड बहुत ही मतलब रूरल इलाकों में बहुत शांत और रिलीजियस टाइप का है, तो बड़ी उनको कष्ट हुआ यार यहाँ पे क्यों ब्रा टांग के चले गए। फिर कुछ टाइम में और फिर लड़कियाँ आई, वो निकाला तो फिर वो लड़ लड़कियों में आ गया, अच्छा निकाला तो उन्होंने जाके और टांग दी चार, तो ऐसे करके बढ़ती गई। फिर वो केस कोर्ट केस टाइप हो गया कि यार ऐसा क्यों कर रहे हो आप। फिर ब्रेस्ट कैंसर सोसाइटी ने इसको टेक ओवर कर लिया, तो उसके बाद से तो फिर सारी लड़कियाँ यहाँ पे आती हैं और तो दुनिया भर की हैं। ये न्यूजीलैंड के फोटोग्राफ्स हैं, तब दूसरी साइकिल थी।
दोस्तों ऐसे ही बहुत सारे क्लिप्स अपलोड किए हैं इस चैनल पर। चैनल को एक्सप्लोर करो, देखते जाओ और सीखते जाओ।